EKLAVYA विद्या संकुल।
आप सब में से बाल गीत सुनना किसे अच्छा लगता है? आप सबको अच्छा लगता है? बहुत अच्छे। तो आइए अब हम सब एक गुजराती बाल गीत सुनते हैं, तो आप सब ध्यान से सुनना। મીઠો ટહુકાર મને આપને મોરલિયા, સીમ ભણી મારે ટહેકવું છે. મીઠો ટહુકાર મને આપને મોરલિયા, સીમ ભણી મારે ટહેકવું છે. તમારો પ્રકાશ મને આપોને સૂરજ દેવ, જગને અંધારેથી દોરવું છે. તમારો પ્રકાશ મને આપોને સૂરજ દેવ, જગને અંધારેથી દોરવું છે. તારું તે તેજ મને આપને ચાંદલિયા, જગને શીતળતા મારે આપવી છે. તારું તે તેજ મને આપને ચાંદલિયા, જગને શીતળતા મને આપવી છે. શિક્ષાને જ્ઞાન મને આપોને ગુરુજી, જગને મારે જ્ઞાન આપવું છે. શિક્ષાને જ્ઞાન મને આપોને ગુરુજી, જગને મારે જ્ઞાન આપવું છે. हाँ तो बाल दोस्तों, बाल गीत सुनने में मजा आया? बहुत अच्छे। तो ऐसा ही एक सुंदर सा गीत है कक्षा छः में, एक सुंदर सी कविता है जिसका नाम है धरती को महकाए। तो बाल दोस्तों, ये कविता भी आपको बहुत पसंद आएगी और एक इसे सीखने में बहुत मजा आएगा। तो आइए पहले हम इस कविता के बारे में थोड़ा जानते हैं। हाँ तो बच्चों, अब हम कविता के बारे में जाते हैं, जानते हैं धरती को महकाए। तो आइए इसके बारे में हम थोड़ा जानते हैं। इस काव्य में प्रकृति के तत्व फूल, सूरज, दीपक की बात कही गई है। फूल हमेशा मुस्कुराता रहता है, सूरज रोज अपना प्रकाश फैलाने का कार्य करता रहता है और दीपक खुद जलकर जगत को रोशनी देता है। हमें भी किसी भी परिस्थिति में प्रसन्नता से अपना काम करना चाहिए और अपनी धरती को ज़्यादा से ज़्यादा सुंदर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। तो यही इस कविता में समझाया गया है।
तो आइए बाल दोस्तों, अब हम इस कविता को गाते हैं और सुनते हैं। तो आप सब भी साथ में गाना और ध्यान से सुनना। बगिया के फूलों को देखो कैसे खुश खुश रहते हैं। आंधी हो पानी हो चाहे सबको हंस हंस सहते हैं। बगिया के फूलों को देखो कैसे खुश खुश रहते हैं। आंधी हो पानी हो चाहे सबको हंस हंस सहते हैं। सूरज की किरणों को देखो रोज धरा पर आते हैं। अंधकार को दूर भगा कर सारा जग चमकाते हैं। सूरज की किरणों को देखो रोज धरा पर आती है। अंधकार को दूर भगा कर सारा जग चमकाती है। दीपक को देखो कैसे यह हरदम जलता रहता है। अपना अंतर जला जला कर रोशन जग को करता है। दीपक को देखो कैसे यह हरदम जलता रहता है। अपना अंतर जला जला कर रोशन जग को करता है। आओ हम भी इंसान बनकर जग में अपना नाम कमाए, अच्छे सच्चे काम करे और सारी धरती को महकाए। आओ हम भी इंसान बनकर जग में अपना नाम कमाए, अच्छे सच्चे काम करे और सारी धरती को महकाए। हाँ तो बाल दोस्तों, आप सबने कविता को सुना? आप सबको मजा आया कविता सुनने में? अरे वाह! तो आइए अब हम इस कविता की समझौती ले समझते हैं, जानते हैं कि इस कविता में हमको क्या सीखने को मिलेगा। तो आइए, बगिया के फूलों को देखो कैसे खुश खुश रहते हैं। बगिया, बगिया यानी जो बगीचा होता है उसे बगिया कहते हैं। बगीचे में जब हम जाते हैं तो वहाँ पे तरह तरह के फूल होते हैं और जब भी हम उनके, उनको देखते हैं तो वो हमेशा हमें एकदम से खुश नजर आते हैं, हमेशा आनंद में ही होते हैं फूल जो है। और फूल को देखकर हमें खुश होना चाहिए और हम भी खुशी से उन्हें देखते हैं और कई बार तो हमें उन्हें तोड़ने का मन भी होता है। और कई सारी लड़कियां होती है तो उनको तो बालों में लगाना भी अच्छा लगता है। तो इस कविता में कहा है कि बगीचे के जो फूल हुए, जो फूल है वो हमेशा खुश रहते हैं।
आंधी हो पानी हो चाहे सबको हंस हंस सहते हैं। आंधी आंधी यानी कि जो ज़ोर ज़ोर से हवा आती है और अपने साथ कुछ कचरा भी लेके आती है तो उसे आंधी कहते हैं। तो आंधी आती है तब फूल जो है वो झुक जाता है थोड़ा सा और आंधी के सामने टिका रहता है। पानी हो चाहे, पानी यानी कि जो बारिश का पानी होता है, जब बारिश में ज़्यादा पानी गिरता है तो उस वक्त भी फूल जो है वो टिका रहता है और उसके सामने हंसता है और हंसकर आंधी और पानी को सहता है। सूरज की किरणों को देखो रोज धरा पर आती है। तो इसमें कविता में कहा गया है कि जो सूरज है, सूरज यानी कि जिसे हम कहते हैं सूरज दादा, उनकी किरणें हैं वो रोज धरा पर आती है। धरा यानी धरती, धरती पर रोज आती है। अंधकार को दूर भगाकर सारा जग चमकाती है। तो सूरज की किरणें जब धरती पर आती है तब वो अंधकार को दूर भगाती है। जब सुबह में सूरज दादा आते हैं तो सारा अंधकार चला जाता है और जग में उजाला होता है। और जब अंधकार दूर भागता है तो सारा जग चमकना, चमकता दिखता है। तो सूरज की किरणें धरा पर आकर अंधकार को दूर भगाकर सारा जग चमकाती है। दीपक को देखो कैसे यह हरदम जलता रहता है। दीपक दीपक यानी कि जो दिया होता है, दिया होता है ये हरदम हरदम यानी कि हमेशा, दिया जो है वो हमेशा जलता रहता है। अपना अंतर जला जला कर, अपना जो अंतर है यानी कि अंदर जो बाती हमने रखी होती है उसे वो जला जला कर, वो उसका अंतर यानी कि आत्मा है, तो अपने आप को वो जला जला कर रोशन जग को करता है। तो रोशन करना मतलब प्रकाशित करना, अपना जो प्रकाश होता है उसे वो फैलाता है। तो दीपक जो है वो हमेशा अपने आप को जलाकर सारे जग को रोशन यानी कि प्रकाशित करता है।
आओ हम भी इंसान बनकर जग में अपना नाम कमाए। तो कविता में कहा है कि हमें इंसान बनकर इंसान बनकर क्यों? तो कि कैसा इंसान बनकर? तो ऐसा इंसान जो हमेशा सबके साथ अच्छा व्यवहार करता है, हमेशा सच्चा बोलता है, फिर दूसरों के साथ अच्छे से प्यार से व्यवहार करता है, सबको अच्छे से समझता है, ऐसा इंसान बनकर जग में जग में यानी कि विश्व में अपना नाम कमाए। नाम कमाना मतलब अपना जो नाम है उसे आगे बढ़ाना, अपना नाम जो है उसे दूसरों के माध्यम से आगे ले जाना कि ये जो इंसान है वो बहुत अच्छे काम करता है, सबको अच्छे से समझता है, तो इसे नाम कमाना कहते हैं। अच्छे सच्चे काम करे और सारी धरती को महकाए। अच्छे सच्चे काम करना मतलब कैसे काम करना? तो अच्छे काम करना यानी दूसरों को मदद करना, दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करना। फिर सच्चे काम मतलब सच्चे काम मतलब सच बोलना, कभी किसी से झूठ नहीं बोलना। तो ऐसे काम अच्छे सच्चे काम कहते हैं। अच्छे सच्चे काम करे और धरती को महकाए। तो ऐसे हमें हमेशा बगिया के फूलों की तरह हंसते रहकर, उनकी तरह विकट परिस्थितियों को सहकर, सूरज दादा की किरणों की तरह अंधकार दूर भगाकर, दीपक की तरह जलकर रोश, जग को रोशन करना और इंसान बनकर अच्छे सच्चे काम कर कर धरती को जो है उसे महकाना है। महकाना मतलब उसके, उसमें अच्छी सुगंध, अच्छे कार्य से अच्छी सुगंध फैलाना, ऐसा अर्थ कविता में बताया गया है। हाँ तो बच्चों, हमने कविता को गाया और समझा। अब हम कविता में आने वाले कुछ ऐसे शब्द हैं जिनके अर्थ जानने से कविता समझने में और भी आसानी होती है। तो आइए हम कुछ ऐसे शब्दार्थ समझते हैं। धरती, धरती यानी भूमि। अंधकार, अंधकार यानी अंधेरा। दीपक, दीपक यानी कि दीप, जो दिया होता है उसे दीप भी कहा जाता है और दीपक भी कहा जाता है। हरदम, हरदम यानी हमेशा।
महक महक यानी कि सुगंध। रोशन रोशन करना मतलब उजाला। अंतर अंतर यानी कि हृदय, दिल। हाँ तो बाल दोस्तों, आपने कविता को सुना, समझा और शब्दार्थ भी समझे। तो ये जो शब्दार्थ है वो आपको अपनी नोटबुक में होमवर्क में लिखने हैं। अस्तु।